जय हिंद दोस्तों, आपके अपने YouTube channel study job today में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं Indian army military college Mhow new recruitment के लिए नोटिफिकेशन जारी हुआ है। कंप्लीट डिटेल आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो को स्किप किए बिना शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिए ताकि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। और आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लेना ताकि ऑल इंडियन गवर्नमेंट जॉब से संबंधित कोई भी लेटेस्ट अपडेट आए तो सबसे पहले आपको हमारे चैनल के माध्यम से सही एवं सटीक इन्फॉर्मेशन मिल सके। आइए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आपको indian army के द्वारा जारी ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखाते हैं। Military college of telecommunication engineering Mhow MP employment notice notice number 471 oblique D R dash two zero one four dash two one oblique E S T. अब हम बात कर लेते हैं ट्रेड वाइज पे स्केल क्या रहेगा, ट्रेड वाइज वैकेंसी डिटेल की। Stenographer grade second level four R S पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ के बीच में पे स्केल रहेगा। टोटल वैकेंसी दो है, यू आर कैंडिडेट के लिए एक vacancy, E W S S C S T के लिए कोई वैकेंसी नहीं, ओ बी सी कैंडिडेट के लिए एक वैकेंसी है। Lower division clerk level two R S उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ के बीच में आपका पे स्केल रहेगा। टोटल वैकेंसी चौदह वैकेंसी है। एलडीसी के लिए सात वैकेंसी यूआर कैंडिडेट, दो वैकेंसी ईडब्ल्यूएस, एससी के लिए कोई वैकेंसी नहीं, एसटी के लिए दो वैकेंसी, ओबीसी के लिए तीन वैकेंसी, एक वैकेंसी एक्स सर्विसमैन के लिए रिजर्व है। Lab assistant level three R S इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ के बीच में आपका पे स्केल रहने वाला है। टोटल वैकेंसी दो है, दो वैकेंसी यूआर कैंडिडेट के लिए, रिजर्व कैटेगरी के लिए कोई वैकेंसी नहीं है। एक इम्पोर्टेंट बात मैं आपको बता देता हूं कि जिस ट्रेड में रिजर्व कैटेगरी के लिए वैकेंसी नहीं है वो यूआर कैटेगरी के लिए अप्लाई कर सकता है अगर यूआर कैटेगरी की कंडीशंस को पूरा करता है तो। अब हम बात कर लेते हैं lab attendant multitasking staff, pay scale रहेगा लेवल फर्स्ट अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ के बीच में। टोटल वैकेंसी दो है, यूआर कैंडिडेट के लिए एक है, E W S S C S T के लिए कोई वैकेंसी नहीं है, एक वैकेंसी ओबीसी कैंडिडेट के लिए है। Draftsman computer operator level four R S पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ के बीच में पे स्केल रहेगा। टोटल वैकेंसी एक है, एक वैकेंसी यूआर कैंडिडेट के लिए है। Civilian motor driver ordinary grade level two R S उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ के बीच में पे स्केल रहेगा। टोटल वैकेंसी एक है, एक वैकेंसी यूआर कैंडिडेट के लिए, रिजर्व कैटेगरी के लिए कोई वैकेंसी नहीं है। Cook level two R S उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ के बीच में पे स्केल रहेगा। टोटल वैकेंसी सात है, यूआर कैंडिडेट के लिए पाँच हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए दो है, S C S T O B C के लिए कोई वैकेंसी नहीं है। सफाई वाला एम टी एस पे स्केल रहेगा अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ के बीच में। टोटल छः वैकेंसी, चार वैकेंसी you are candidate, एक vacancy E W S, S C S T कोई वैकेंसी नहीं, ओ बी सी कैंडिडेट के लिए एक वैकेंसी है। फटिक man level first R S अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ के बीच में पे स्केल रहेगा। टोटल वैकेंसी दो है। You are candidate के लिए एक वैकेंसी, ई डब्ल्यू एस के लिए एक है, S C S T O B C के लिए कोई वैकेंसी नहीं है। अब हम बात करते हैं टोटल वैकेंसी की। टोटल सैंतीस वैकेंसी है। You are candidate के लिए तेईस वैकेंसी है, ई डब्ल्यू एस के लिए छः वैकेंसी है, एस सी के लिए कोई वैकेंसी नहीं, एस टी के लिए दो वैकेंसी है, ओ बी सी कैंडिडेट के लिए छः वैकेंसी है। टोटल सैंतीस वैकेंसी के लिए रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी हुआ है। अब हम बात कर लेते हैं trade wise education qualification criteria क्या रहने वाला है। Stenographer grade second education qualification रहेगी बारहवीं कक्षा पास। स्किल टेस्ट की बात कर लेते हैं। डिटेक्शन 10 मिनट का होगा, 80 वर्ड पर मिनट स्पीड होनी अनिवार्य है। ट्रांसक्रिप्शन की बात करते हैं तो 50 मिनट का इंग्लिश में होगा, पैंसठ मिनट का हिंदी में होगा। कंप्यूटर के ऊपर आपका ट्रांसक्रिप्शन होने वाला है। LDC lower division clerk, lower division clerk के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहेगी बारहवीं कक्षा पास। टाइपिंग स्पीड की बात करें तो 35 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में, 30 वर्ड पर मिनट हिंदी में। की डिप्रेशन रहेगा आपका दस हज़ार पाँच सौ की डिप्रेशन इंग्लिश में, नौ हज़ार की डिप्रेशन हिंदी में पर हावर रहने वाला है। लेबोरेटरी असिस्टेंट एजुकेशन क्वालिफिकेशन बारहवीं कक्षा पास, लैब वर्क का एक्सपीरियंस भी इस ट्रेड में मांगा गया है। लैब अटेंडेंस MTS की बात कर लेते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन दसवीं कक्षा पास किसी भी बोर्ड से। लैब अटेंडेंट का एक वर्ष का एक्सपीरियंस होना अनिवार्य है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं ड्राफ्ट्समैन कंप्यूटर ऑपरेटर की। एजुकेशन क्वालिफिकेशन दसवीं कक्षा पास, डिप्लोमा कंप्यूटर में होना अनिवार्य है। डिप्लोमा इस ट्रेड के लिए मांगा गया है। Civil motor driver ordinary grade, इसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन दसवीं कक्षा पास, हैवी ड्राइविंग लाइसेंस के साथ में दो वर्ष का ड्राइविंग का एक्सपीरियंस भी होना अनिवार्य है। Civil motor driver ordinary grade के लिए। कुक के लिए दसवीं कक्षा पास किसी भी बोर्ड से, कुकिंग का नॉलेज अनिवार्य होना अनिवार्य है। सफाई वाला एमटीएस एजुकेशन क्वालिफिकेशन दसवीं कक्षा पास किसी भी बोर्ड से, एक वर्ष का एक्सपीरियंस सफाई वाला ट्रेड के लिए अनिवार्य है। फटीग मैन के लिए दसवीं कक्षा पास तथा एक वर्ष का ट्रेड एक्सपीरियंस होना अनिवार्य है। एज लिमिट की बात कर लेते हैं तो 18 से 25 वर्ष के बीच में आपकी एज लिमिट रहने वाली है। Stenographer grade second lower division clerk, सफाई वाला MTS, fatigue man, lab attendants MTS, cook, lab assistant and draftsman computer operator के लिए एज रहेगी 18 से 25 ईयर्स, 18 से 27 ईयर्स एज रहेगी civil motor driver ordinary grade के लिए।
एज रिलैक्सेशन की बात कर लेते हैं तो एस सी एस टी के लिए पाँच वर्ष का है, ओबीसी कैंडिडेट के लिए तीन वर्ष का है। फीस रहेगी आपकी पचास रुपये का डिमांड ड्राफ्ट या फिर इंडियन पोस्टल ऑर्डर, जो कि commandant military college of telecommunication engineering Mhow MP होगा। अब हम बात कर लेते हैं closing date of receipt of the application. आपको ऑफलाइन आवेदन भेजना है 45 दिनों के अंदर आपका ऑफलाइन आवेदन निर्धारित पते पर पहुंच जाना अनिवार्य है। 45 दिन उस डेट से कैलकुलेट किया जाएगा जिस दिन यह एडवर्टाइजमेंट पब्लिश हुआ है। वो कैंडिडेट जो Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh, Mizoram, Nagaland, Tripura, Sikkim, Jammu and Kashmir, Ladakh division, Himachal Pradesh, Lahaul and Spiti district, Chamba district, Panaji sub division, Andaman and Nicobar island and Lakshadweep से जो कैंडिडेट बिलोंग करते हैं वो कैंडिडेट बावन दिन के अंदर अपना ऑफलाइन आवेदन रजिस्टर्ड पोस्ट या फिर स्पीड पोस्ट के माध्यम से ही भेज सकते हैं। आपको मैं फॉर्म का फॉर्मेट दिखा देता हूँ, इसी फॉर्मेट में आपका फॉर्म भरा हुआ होना अनिवार्य है। ऑफलाइन आवेदन आपको ब्लॉक लेटर में भरना है, बिल्कुल साफ-साफ लिखना है, काटना बिल्कुल भी नहीं है। ये आपका ऑफलाइन आवेदन है। एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड को आपको कैसे भरना है, admit card to be complete by candidate यहाँ पर लिखा हुआ है, तो यहाँ पर कैंडिडेट को भरना है। ये जो जगह रोल नंबर वाली है इसको बिल्कुल खाली छोड़ना है। यहाँ पर लिखा हुआ है for office use only, roll number आपको ऑफिस के द्वारा जारी किए जाएंगे। ऑफलाइन आवेदन भेजने का पता, the presiding officer security cell Chipper W G military college of telecommunication engineering Mhow M P four five three four four one. सिर्फ रजिस्टर्ड पोस्ट या स्पीड पोस्ट के माध्यम से ही ऑफलाइन आवेदन भेजना है। ऑफलाइन भर्ती का यह नोटिफिकेशन काफ़ी लंबे समय के बाद में जारी हुआ है। कोरोना काल को देखते हुए काफ़ी समय से इस भर्ती का इंतज़ार कर रहे लाखों कैंडिडेट जिनका सपना है indian army को ज्वाइन करना, तो वो indian army को ज्वाइन कर सकते हैं। ऑफलाइन फॉर्म को बिल्कुल सही तरीके से भरकर सही एवं निर्धारित तिथि से पहले ही आपका ऑफलाइन आवेदन निर्धारित पते पर पहुंच जाना चाहिए। वीडियो इतना ही रहेगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एवं अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करना, और आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लेना ताकि ऐसी ही हर इंडियन गवर्नमेंट जॉब से संबंधित कोई भी लेटेस्ट अपडेट आए तो सबसे पहले आपको हमारे चैनल के माध्यम से सही एवं सटीक इन्फॉर्मेशन मिल सके और आगे कंप्लीट डिटेल इस भर्ती की नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलने वाली है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लेना। किसी कैंडिडेट को अगर पीडीएफ चाहिए तो वो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकता है। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।